नमस्कार, न्यूज 18 देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं मेगना सेंग साल का दूसरा और आखरी चंडर ग्रहंड लगने चा रहा है और खास बात ये है कि शरद पूर्णिमा के दिन ये ग्रहंड लगने चा रहा है आपके जीवर पर इसका क्या प्रभाव होगा देश दुनिया पर इसका क्या प्रभाव होगा राशियों पर इसका क्या प्रभाव होगा ये सब बताने के लिए हमारे साथ मौझूद है जोतिश चार्य डॉक्टर नीती शर्मा और जोतिश चार्य डॉक्टर पूजा भाटिया नीती जी पहला सवाल आप से शरत पूर्णिमा के दिन ग्रहन है शुब है या शुब है देखिए ग्रहन जो चंद्र ग्रहन लगता है वो हमेशव पूर्णिमा तिथी को लगता है और सूरे ग्रहन जब भी लगता है वो मावस्या को लगता है शरत पूर्णिमा बहुत ही शुब दिन माना जाता है इस इन मा लक्षमी का प्राकटे दिवस हुआ था इस दिन जो चंद्रमा है वो अपनी 16 कलाओं से संपून होता है और पृत्वी के बहुत ही नजदीक होता है जिसकी वज़ा से वो अम्रित की धारा पृत्वी पर भेजता है तो पूर्णीमा और उसके उपर भी शरत पूर्णीमा लक्ष्मी प्राप्ति के लिए और सिध्धी के लिए शुबता के लिए बहुत ही उत्तम ग्रहों का योग माना जाता है लेकिन इस बार इस दिन चंद्र ग्रहन लग रहा है आज के दिन चंद्रमा जो है वो अश्वनी नक्षत्र मेश राशी में ये ग्रहन लग रहा है राहू भी समय अश्वनी नक्षत्र में है और मेश राशी सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाली है लेकिन एक शुब फैक्टर यहां पर यह है कि गुरू चंद्रमा के और राहू के साथ बैटा है हाला कि गुरू इस व वार की स्तिती बनी हुई है युद का काल एक तरीके से आगाज हो चुका है और इस ग्रहन के बाद यह ओर जड़ादा एग्रिवेट होने वाला है क्योंकि मेश राशी जो है मंगल की राशी है सेनापती की राशी है ब्लडशेट की राशी है यह बहुत ज़्यादा शाप पूरा प्रभाव प्रित्वी पर पड़ेगा भारत के साथ काफी और देशों में देखा जाएगा तो बहुत ज्यादा शुब नहीं मान सकती हूं लेगिन क्योंकि गुरू साथ में बैठे हुए तो थोड़ी सी अशुबता कम जरूर हो पूजा जी आपके पास आना चाहूं गहETा है जकटे हैं कि पंद्रा दिन के अंदर जब घृष्ण पड़ते हैं तो कहीं ना कहीं अशुब फ़ल देता है इस्राइल की बात कि serval वहां युद्ध की फिल्हाल इस्तिति चल रही है वहा Одनी रहा है बार जगवाभ उए हैं भुकमप आरे हैं लेकिन इसी के साथ अब बात की जाया, अब क्या और अशुब देखना रह गया है? देखे, जनरली जब भी पंदरा दिन के अंतराल पे सूर्य ग्रहन और चंद्र ग्रहन आता है, तो डेफिनेटली इसका नाच्रल केलमिटी इस पे बहुत बड़ा जबरदस इंपक्त आता है, तो नाच्रल केलमिटी इस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कहीं तो बहुत भीशन वर्षा होईगी, बार की सित्यां बनेगी, कहीं एक्स्ट्रीम अकाल पड़ेगा, और जिस तरह से मंगल की राशी में आप कह रहे हैं कि अश्वनी नक्षत्र में हैं और मंगल की राशी में पड़ रहा है ये ग्रहन, तो मंगल की राशी क्या होती है, मंगल की राशी होती है, बलडशेट की राशी, ठीक है, ये दुरगटनाओं की राशी होती है, और इसके साथ ही अगर हम देखें तो यह राशी जो होती है अगनी, शस्त्र, गैस, इन सब चीजों के इस तरह के कांड हम expect कर सकते हैं, अगनी कांड कहीं, कहीं बहुत major violence हम expect कर सकते हैं, restlessness expect कर सकते हैं, क्यूंकि मून जो है, मून भी महिला का कारक होता है, और मंगल की राश हम जो extreme, अगर हम भारत की कुंडली लगा है तो भारत की ऐसी तरह से रिश अप-लगन की कुंडली है, और यह 12 स्थान पे ग्रहिन लग रहन लग रहा है, तो 12 स्थान में ग्रहिन नेवल बॉर्डर से हमें इंडिया को थोड़ा सा सत्तर्क रहने की बहुत जादा जरूरुत इसके अलावा जो है चंद्रो ग्रहन में हमें जो एक्स्ट्रीम जो है हाई टाइट जाती है बड़ी जबरदस्ट टाइडल प्रॉब्लम जो है वो बहुत जबरदस्ट प्रॉब्लम क्रेट करती है विमान धूरगटनाय होती है और जिस तरह से अब मंगल का राशी परिवर् है क्योंकि उन 45 दिनों में वार एक्स्ट्रीम अपने उस पर आएगी और उसके साथ ही उसके बाद धीरे-धीरे उसका सोल्यूशन भी होता हुआ नजर आ रहा है नीती जी शरत पूर्णिमा पर ग्रहन पढ़ रहा है और कहते हैं कि शरत पूर्णिमा पर चांद से अम्रत खीर रखते हैं उसमें और उस खीर को सुबह खाते हैं इस बार ग्रहन है कैसे होगा निश्यरूप से शरत पूर्णिमा में खीर का भोग लगाना और मा लक्ष्मी को और राधारानी को भोग लगाना बहुत ही शास्त्रों में महत्वपूर्ण माना जाता है लक्ष्मी की प बचके 5 मिनट से लेके 2.24 मिनट तक लग ताधाय ह। तो जो हमको समय मिल रहा है उष समय तो हमको ग्रेंट मिल रहा है तो इसमे एक ही उपाए रह जाता है कि शुभा चार besk Queens 17 मिनट 28 की सुभा जिस समे घ्रम मोअरध होता है वहां से लेके सूरे ओदे तक जो साड़े 6 बजे के आसपास होगा यानि कि 4 बच के 17 मिनट सुबे प्रातयकाल से 6 बच के 30 मिनट के बीच में अगर आप खीर को चंद्रमा की या काश की उश्माओं के नीचे रखते हैं तो आपको जो पूर्णी मा का जो लाब है खीर में वो आपको प्राप्थ होगा नहीं तो फिर आपको ग्रहन के अगले दिन करना उचीत रहेगा लेकिन सबसे अच्छा समय है कि आप भ्राम मुरत में 4 बच के 17 मिनट से सुबे सारे 6 बजे के बीच में खीर को बना कर आप चंद्रमा की उश्माओं के नीचे सूरे उदे से पहले रखें और उसको फिर प्रशाथ के रूप में आप सारे घर वाले खाएं पूजा जी आपके पास आना चाहूंगी सूतक काल की बात की जाए है और क्या ऐसे काम है जो हमें बिल्कुल नहीं करने चाहिए बिल्कुल मना ही होती है जिने करने की सूतक काल में क्या करना नहीं चाहिए यह बहुत इंपॉर्टेंट है सूतक काल में जब 9 घंटे पहले हमारा सूतक लग जाता है तो उस समय कहा जाता है कि मंदिर के कपाट बंद हो जाते हैं और मंदिर में प्रवेश वर्जित हो जाता है देवी देवताओं की जो मूर्तियां हैं उनको ढग दिया जाता है तो इस तरीके से मंदिर में प्रवेश करना वर्जित है कोई भी शुबकार सूतक काल में करना वर्जित माना गया है चु तुलसी को बिल्कुल भी ना तोड़े ना ही छुएं ये बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि तुलसी का पत्ता जो भी हम खाने में डालते हैं वो आप सूतक काल से पहले तोड़कर ही अपने खादेपरदार्त में डाल दें उसी से ही बेटर रहेगा और इसके अलाबा सूतक क किने का सेवन कम करेंगे उतना आपके बॉड़ी के फ्लुइट्स मेंटेन रहेंगे स्टामक अपसेट होने के बहुत जादा चांसेज होते हैं उनका जो है इमोशनल बालन्स भी बहुत जादा हाई होता है तो किसी भी तरह के लड़ाई जगड़े और तनाव से बचें इस इंफरन पर और सूत तक कालिगर ठीटीट पूरिया अपने मंत्र की बात की कौन सा मंत्राऌ पढ़ना चाहिए कि मंत्र जो है सबसे बढ़ा तो जिस सेब चुन्र्माम जो मैंसों जाताग चैन्दरमा जो है मन का का रख है तो माइंडर मेंट इंपक्त आता है इमोशन अगर आपको कुछ भी नहीं करना है तो आप सिरफ ओम नमस्षिवाये अपने मन की शांती के लिए इसी की चांटिंग्स करते रहिए अगर आप बहुत बिमार फील कर रहे हैं या घर में कोई ऐसा इनसान है जो बहुत बिमार है तो आप महामृत्युन जाय का जाब कर सकते है नीति जी बात की जाये शरत पूर्णिमा की शरत पूर्णिमा को लक्षमी जी से चोड़ कर देखा जाता है कहते हैं कि धनवाशा होती है लक्षमी जी की पूजा की जाये तो लेकि नेजबार ग्रहन है कैसे पूजा पाठ की जाये लेकिन निश्य रूप से पूजा आपनी संकोच होकर कर सकते हैं और ग्रहन काल में आप कर्मकान की पूजा नहीं कर सकते हैं लेकिन मंत्र जापका बहुत प्रभाव होता है राधर इस समय लोग सिध्धी को प्राप्त करते हैं तो यह वो समय है जब आप मंत्रों की उर्जाओं को ज़ादा महसूस कर सकते हैं और उससे ज़ादा फल प्राप्त कर सकते हैं. लक्षमी की प्राप्ति के लिए श्री का बीज मंत्र ओम श्रीम या श्री सुकतम का पाठ या फिर भगवान शंकराचारे द्वारा निर्मित कनकधारा स्तोत्र अगर आप पढ़ते हैं पूरे दिन पूर्णिमा के दिन तो आपको विशेश फल लक्षमी की प्राप्ति होती ह इस दिन अगर आप ग्रहन काल से पहले सूतक काल से पहले अपने घर में शिरीयंत्र की पूजा करें और शिरी सुक्तम का पाठ करें तो निश्यरूप से लक्षमी की प्राप्ति होती है पूजा में आप कोड़ी और गोंती चक्र को अविश्य इस्तमाल करें और सोटीक की माला से मालक्षमी के बीज मंत्र को आप जाप करने से लक्षमी की निश्य रूप से प्राप्ति होती है और जिस समय गरहां काल रात को चल रहा होगा जो मध्यरातरी का समय होगा तो हो सके तो समय आप सोई नहीं और अपने चाहे आप अपने शयनकक्ष में बैटकर या गर्वती महिल आएं हैं तो वो अपने बैट पे लेटकर ही जागरत अवस्था में वो मंथ से जो कहते है ना सांसों की माला से मंत्रों का जाब करें, मालक्षमी का जाब करें, चंद्रमा का जाब करें, चंद्रमा के बीज मंत्र का जाब करें और दो बीज मंत्र आपको जरूर जाब करने चाहिए, सिंधी के लिए भी और नकरात्मक उर्जा को नश्ट करने के लिए वो मंत्र है राहू और केतू के बीज मंत्र क्योंकि जो ग्रहन लगता है वो राहू केतू की एक्सिस की वज़ा से लगता है और रात्री में ये जो नकरात्मक उर्जाई होती है राहू और केतू की जादा सक्रिये होती है ग्रहन काल में तो पूर्ण प्रभाव में होती हैं तो जब आप इस समय ये मंत्रों का जाब करते हैं तो जो नकरात्मक उर्जें किसी भी रूप में आपके इर्दगीर्थ आ गई हैं वो शीन होती हैं और सकरात्मक उर्जाओं में परिवर्थित होती हैं पूज़ा जी आपके पास आना चाहूंगी, हमने देखा कि पूरी दुनिया इस वक्त आत्विवस्ताज़त के मुश्किल दौर से गुसर रही है, ऐसे में व्यापारी वर्ग की बात की जाया, तो ग्रहन के दौरान उन्हें क्या करना चाहिए? देखी ये जो ग्रहन है, ये मेश राशी और अश्वनी नक्षत्र में पढ़ रहा है, अब अश्वनी नक्षत्र की यदि हम बात करें, तो जो लोग मेडिकल फील से जुड़े हैं, डॉक्टर्स, मेडिकल प्रेक्टिशनर्स, फार्मिस्ट, वैध्य, हकीम, थेरपिस्ट, इ जितने भी dairy products हो गए, जितने भी moon related business हो गए, clothing, garment, अगर आप stock exchange देखेंगे तो अभी पीछे इन सब dairy products की और textiles के stocks जो है, बहुत जबरदस्त गिरे भी हैं, तो major fluctuations आप देखेंगे, सोना चांडी के भाव में आप major fluctuations देखेंगे, तो व्यापारी बर्ग में तो डेफिनिकल और अश्वनी नक्षात्र से related जितने भी professions हैं, बिजनस हैं, specifically जो business जिसमें horses का इस्तमाल होता है, वहाँ पे भी impact आता हुआ नजर आ रहा है, तो ऐसे में व्यापारी वर्ग को क्या करना चाहिए, सबसे बहले तो आप मालक्षमी के मंत्र करते रहिए, और अपने business के सान प जो होता है, वह काफी हद तक कम हो जाता है, और उसका शुप प्रभाव आपको सुनने को मिलता है, साथ ही आप मंत्रा चांटिंग करते रहिए, और मनो कामना पूर्ती के लिए अपने business की growth के लिए आप manifestations कर सकते हैं, पूरे office में गंगा जल छिडख सकते हैं, और इसके अल तो ग्रहन के दौरान खाने पीने की मनाई होती है, खाना पीना नहीं खाना चाहिए, लेकिन इसी के साथ साथ अगर सूतक काल की बात की जाए, तो वहां पर भी मनाई होती है, तो खाना कब तक खा लेना चाहिए इस वक्त में? देखिए, आइडियली तो जो पीक टाइम है ग्रहन का जो मध्यर आत्रिय वो भोजन का समय है नहीं, शयन का समय है, तो वहां तो आपके सेविंग फेक्टर मिल रहा है कि और तकरीबन सवा घंटे का ये ग्रहन लगेगा, उस समय तो बिल्कुली निशेध है खाना, और मेर ख्याल से आवेशकता भी नहीं है, लेकिन सू तक काल नौ घंटे पहले लग जाएगा, तो पैर को शाम को चार बजे के पांच मिनट के आसपास प्रारम हो जाएगा, लेकिन इतना समय रहना भूका रहना नौ घंटे संभव नहीं है, जो लोग रोगी है या जो लोग महिल की मात्रा और शुबता की मात्रा जादा होती है, तो वो जो नकरात्मक किटानू होते हैं ग्रहन की वज़ा से, वो उनका कहीं नाश करती है, दूसरी जो सबसे ज़्यादा हमारे लिए आवेशकता है, वो वायू का प्रान उर्जा है, जो पंच तत्वों में, जो वायू है वो सबसे ज़्यादा महत्त पूर्ण है, अभी कोविड में हमको पता चला कि कितनी जरूरी होती है, और उसी के माध्यम से जब आप कोई मंत्र को चैंट करते हैं, तो आप उस उर्जा को सकरात्मक बना के उसको ग्रहन करते हैं, तो आप जो भी खाना इस समय आप ग्रहन कर से, अगर आपने कोई अपना गुरु मंत्र ले रखा है, तो उस मंत्र से चार्ज करकर उसके बाद आप उस खाने को अगर आप ग्रहन करते हैं, तो निश्य रूप से उसके नकरात्मक प्रभाव काफी हद तक शीन हो जाते हैं, तो खाना आपको खाना है, लेकिन उसको मंत अगर हम पॉजिटिविटी की बात करें तो ग्रहन की राज जो होती है सिधी की रातरी मानी जाती है इस दिन आप जिस भी मंतर को सिध करना चाहते हैं उस मंतर की यह दिया चांटिंग करेंगे तो वह आपके लिए बहुत ही बेनिफिशल रहने वाला है अगर आपकी कोई भी मंतर का जाब कीजिए तांकि आपकी बिमारी जो है वो खतम हो जाए अगर आप शनी की धाया या शनी की साड़े साती से गुजर रही है आपकी जिंदगी में रुकावटे आ रही है तो आप शनी मंतर का जाब कीजिए इससे शनी मंतर का जाब करने से साड़े साती का तरह की manifestations करने से बहुत ही बढ़िया रहेगा और हम जो चंद्रमा के जितने भी हमारे मंत्र होते हैं जिसे कि ओम नमस्षिवाय का मंत्र हो गया महमृतुन जय का मंत्र हो गया चंद्र का specific ओम सुम शुमायनमा का मंत्र हो गया और इसके अलावा हम मंत्र में लक्ष्मी जी का मं कर सकते हैं तो यह रात मंत्र सिद्धी के लिए बहुत ही important रात है और जो भी आपकी manifestation से आप इस रात में कर सकते हैं नीती जी अगर pregnant महिलाओं की बात की जाए तो बहुत सी उन्हें सावधानिया बरतने के लिए कहा जाता है अब यह रात के वक्त ग्रहन पढ़ रहा है तो ऐसे में क्या करना चाहिए क्या उन्हें सोना चाहिए या उटना चाहिए उस वक्त और छोटे बच्चों के बारे मे अगर संभव हो तो ग्रहन के समय आपको जागना चाहिए आप लेड सकते हैं आप लेड सकते हैं प्रेगनेंट भाहिलाओं को स्पेशलिस्वें लूस कपड़े पहनने चाहिए बहुत ज़्यादा टाइट कपड़े पहन के उनको सोना नहीं चाहिए और उसके बाद वो इस हावस्था में सोय की ज्याद़ा मुवमेंड ना करें और जो आपके गर्व का स्थान है जुआ शु स्थान हे सु 25 पर आताय flowers ये छंदन हे सकते हैं उसे घंडी चीज या फिर रांताय रोली में हालता मिलाकर ili मिलाकर आप तर अपने जोगर्व के एरिया को है इसको आप ढ और हो करने हैं तो परिया वटाल के मुख्यति रूप से जितना मेडिटेशन करेंगे उतना ही अच्छा है और यह जो वस्त्र आप रात को पहन के सो रही है एक जितनी भी गर्वती महिला आई है वो सुबह उटने के बाद संपून वस्त्र आपको दान करने हैं और उसके साथ थोड़ा सा दान सामगरी जैसे की आटा, चीनी, चावल, सफेद वस्तुएं वो आपको किसी गरीब महिला को क्योंकि चंद्रमा महिलाओं का कारक है, माता का कारक है, जो माता समान महिलाओं हैं उनको आप सुबह दान कर दीजिए और उसके बद पुन्हा गंगा जल से स्नान करके आप अपनी दैनी क्रियों में आप अपना काम कर सकते हैं नीती जी एक सवाल यहां जाना चाहूंगी, जिसरा से प्रेगनेट महिलाओं को कहा जाता है कि उन्हें इस वक्त में कुछ काटना नहीं चाहिए, कहते हैं कि बच्चे के अंगों पर इसका असर पड़ता है, क्या यह मेथ है या वाकरी यह सा कुछ देखे, टेक्निकली या फिर अमावस्या होती है, तो जो mentally challenged लोग होते हैं, वो काफी जादा agitate हो जाते हैं, आप normal day-to-day life में भी देखेंगे कि फुल मून या नो मून के समय, आपको काफी जादा गुसा आता है या कुछ लोग काफी जादा एक happy feeling आती है, तो यहां पे कोकी चंद्रमा प्रभ है, उसकी वजह से मानसी कफसात, depression, जैसी समस्या, anxiety issues हो जाते हैं, और जब आप anxiety issues हैं, अगर आप mentally disturbed नहीं और आप sharp objects को use कर रहे हैं, तो there is a possibility कि वो आपको hurt कर रहे हैं, कोई accident हो जाए, तो इसको scientifically इसलिए समझना चाहिए, ऐसा नहीं है कि कोई अंग बच्चे का खराब हो अगर कोई भी ऐसा काम, जिसमें risk involved है, उसको आप avoid करेंगे, तो उसका आपको negative effect नहीं होगा, और वैसे भी ग्रहन का जो समय मद्यरातरी, वो ऐसा कोई समय नहीं है कि आप cooking करेंगे, वो ऐसा कोई समय नहीं है कि आप कैंची का इस्तमाल करेंगे, या सुई धागे का इस्त पड़ेगा, ऐसे मैं आप से जानना चाहूंगी किस राशी पर अच्छा प्रभाव ये ग्रहन लेकर आ रहा है, देखिए सबसे पहले तो मैं बताऊंगी जिस तरह से मेश राशी में ग्रहन है, तो मेश राशी और तोला राशी पे इसका नकारत्मक प्रभाव है, और मितुन राशी से गैरवे भाव में लग रहा है, तो बहुत ही शुब रहेगा मितुन राशी के लिए, बिजनस में ग्रोथ, उनती, इंक्रिमेंट के चांसे, जॉब में प्रमोशन के चांसे बन रहे हैं, वहीं दूसरी राशी अगर मैं देखूं तो व्रिष्चिक राशी वालों के लिए, और इसके अलावा किसी भी तरह का रोग, रिंड, शत्रू, उसको प्रास्त करने में आप काफी सामर्थे रहेंगे, तीसरी राशी जो है कुम्ब राशी की यदि मैं बात करूंगी, वहां से तीसरे स्थान में लग रहा है, तो शुब यात्राएं होंगी, आपकी communication strong होगी, आपके siblings के साथ relationship अच्छे होंगे, आपकी short travels होंगी जो आपके लिए बहुत ही positive रहने वाली हैं, तो overall इन राशियों के लिए तो positive effect है, तीन-चार राशियों के लिए जैसे कि मैंने बताया मेश और तुला और कर्क और सिंग के लिए थोड़ा सा नाकारात प्रभाव रहेगा, लेकिन ये सब general impact होता है, जिन लोगों की कुंडली में राहु केतु की दशायें चल रही होती हैं, चंद्रमा की दशायें चल रही होती हैं, उनका जो है major impact रहता है, overall it's a general impact. जिन राशियों पर negative impact पढ़ रहा है, उन्हें क्या साफधान या बरतने की ज़ुरत है? और स्नान के पानी में अगर आप चंदन का इत्र लगा देते हैं, तो चंदन से राहु को डर लगता है, तो राहु की जो नकरात्म कूर जाएं वो चंदन से शय हो जाती है, तो चंदन का इत्र अपने कपड़ों में, अपने नहाने के पानी में अगर आप इस्तमाल करते है तो काफी negative उर्जएं कम होती है और ये सबी राशी वाले निसंग को चोकर कर सकते हैं इसके अलावा राभू केटु के मंतरों का जाब चंद्रमा के मंतरों का जाब राभू केटु के अगर महाधशा चल रही है आपकी कुंडली में चंद्रमा की महादशा चल रही है तो विशेश रूप से आपको उसका प्रभाव पढ़ने वाला है पुझा जी आप से जाना चाहूंगी अगर राशियों की बात की जाए राशियों पर जिस juvenile से आपने बताया की चEuशर हो रहा है कुछ पर अच्छा है और कुछ पर बुरा नेकिन कृट्ते दिन तक और प्रभाव रहता है और कितने दिन तक सावधान बरतने की या फिर उपाय करने की ज़रूरत होती है देखे के चंद्रग्रहण या सूरग रहन का एफेक्ट जो होता है 32-45 डेस तक रहता है और जैसे कि मैंने बताया कि यह जेनरल एंपक्ट रहता है क्योंकि चंद्रमा और सूरज कहा जाता है स्रिष्ट्री के माता-पिता है लिूमिनरीज है तो जब यही पीडित रहती है तो डेफिनेटली पृत्वी पे रहने वाले जितने भी लोग है उस पर इसका असर कही ना कहीं पड़ता है और मून जो है वो माइंड का इमोशन्स का और हमारी बॉडी के फ्लुएट्स का कारक है तो कहीं ना कहीं इमोशनल इंपक्ट एंग्जाइटी ठीक है वूमन में हॉर्मोनल इश्यूस टेंशन्स एंग्जाइटी प्रॉब्लम रहती है तो इसका इंपक्ट 15 से 30 दिन के बीच में आप जाधा देखेंग और जितनी राशियां हैं जिनकी राशियों में आक्चुल में राहु केतु की दशाई या चंद्रमा की दशाई या फिर ग्रहन योग की पत्रिकां हैं इन पत्रिकाओं में आप जाधा एफेक्ट देखेंगे ओवरॉल जनरल एफेक्ट है आप जो है चंद्रमा के मंत्रों कि मंत्र उंचारण हमेशा ही पॉजिटिव रहते हैं तो आप ओम नमशिवाय की चांटिंग करते रही है और जिस तरह नीती जी ने बताया कि आप पानी को एट्यून करके मंत्रों से अभी मंतुरित करके यदि आप वो पानी पिएंगे तो आपके अंदर जब वो एट्यून जाता है तो डेफिनेटली पॉजिटिविटी आती ही आती है सिरफ चंद्र ग्रहन के आसपास नहीं यह आपको नॉर्मल रूटीन में भी अपनी लाइफ में अपनाना चाहिए कि जब भी पानी पिए वाटर चार्ज करके पिए ओम नमशिवाय जिस भी भगवान को आप मा सूर्य ग्रणड इन्होंने होना ही होना है तो डरने की आवेशक्ता नहीं है लेकिन वीषय साफधानिया अगर आप इस्तिमाल करते हैं तो निश्ए रूप से आपकी जो मांसिक मनोबल है वह आपका स्थिर रहता है और आपका मन नहीं भटकता तो मुक्यतर रूप से डरन की आवेशक्ता नहीं है यह होता ही है होगा आगे भी होगा लेकिन आपको अपनी मांसी कूर्जाओं को चैनलाइज करना है स्टेबल रखना है उसकी बाद इस तरह से एस्ट्रोनोमिकल इवेंट है होना ही है और साल में चार ग्रहन लगते ही लगते हैं तो यह साल का आखरी चंद्र ग्रहन है और उससे 14 दिन पहले सूर्य ग्रहन भी लगा है तो आपको इसे डरने की बिल्कुल जरुवत नहीं है का जनरल इंपाक्ट रहता है बाकि आपकी कितना मनोवल कितना स्ट्रोंग है उस पे बहुत चीज़े डिपेंड करती है तो ग्रहन से बिल्कुल डरने की ज़वरत नहीं है छोटे-छोटे से उपाय करकर आप ग्रहन के नकरात्मक प्रभाव से दूर रह सकते हैं इसी के आज पेशकेश में इतना ही नमस्कार